स्वागत है आप सभी का tech study ITI YouTube channel पर। तो जैसा हमने आपसे प्रॉमिस किया था कि हम डेली आपको दो मॉडल पेपर्स देंगे, तो आज इसमें वायरमैन ट्रेड थ्योरी का मॉडल पेपर दे रहे हैं चैनल पे। ये सेकेंड ईयर सीबीटी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो अगर आप वायरमैन सेकेंड ईयर में हैं और आपका भी एग्जाम है बीस दिसंबर से होने वाला जो एग्जाम है उसमें, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाली है। अगर आप किसी और ट्रेड से हैं तो आपके लिए जल्दी ही इस चैनल पे और मॉडल पेपर्स आने वाले हैं, क्योंकि हम डेली बेसिस पे दो मॉडल पेपर देंगे अलग अलग ट्रेड्स के। ठीक है, तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर नए हैं तो। और वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है, हमारी मेहनत थोड़ी सी भी आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आपके लाइक से यूट्यूब इस वीडियो को और आगे प्रमोट करता है, जिससे कि और बच्चों तक भी ये वीडियो पहुँच पाती है। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन एंड आंसर्स। पहला क्वेश्चन यहाँ पे देखिए, what is the name of maximum reverse voltage the diode can withstand. Diode जो है अधिकतम रिवर्स वोल्टेज मतलब कितना विथस्टैंड कर सकता है। ठीक है, नेम क्या है उसका? Knee voltage, barrier voltage, peak inverse voltage या कट इन वोल्टेज। तो ऐसे वोल्टेज को हम कहते हैं पीक इनवर्स वोल्टेज। जो डायोड जो है मैक्सिमम रिवर्स वोल्टेज को विथस्टैंड कर सकता है, मतलब उस पर भी वो रह सकता है सुरक्षित, उसी को हम बोलते हैं peak inverse voltage. Question number दो है, what is the part marked as X. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ऐसे फिगर वाले क्वेश्चन बहुत आते हैं। तो एक्स के रूप में जो चिन्हित भाग है इसका आपको नाम बताना है। जूम करके आप देख लीजिए, इसका नाम क्या है? Bowl reflector, heating element, insulator या स्विच। तो इसे हम बोलते हैं bowl reflector. Question number three है, which generator has very high value of voltage regulation. किस जनरेटर में वोल्टेज विनियमन, ठीक है, विनियमन का बहुत अधिक मान होता है। वोल्टेज रेगुलेशन का मान क्या होता है? बहुत अधिक होता है। शंट जनरेटर में, कंपाउंड जनरेटर में, सीरीज जनरेटर में या मैग्नेटो जनरेटर में। तो यहाँ पे आपका right answer option C, series यानी श्रेणी जनरेटर्स में। क्वेश्चन नंबर फोर है, identify the part marked as X in the figure. ये फिगर आप देख रहे हैं, इसमें जो एक्स पार्ट है इसका आपको नाम बताना है। ठीक है, क्या है ये? टीथ, स्लॉट्स, कीवे या एयर डक्ट। तो इसे हम बोलते हैं ऑप्शन बी स्लॉट। ये क्या है? स्लॉट कटे हुए हैं आपके। क्वेश्चन नंबर फाइव है, what will happen if shunt field resistance is too large. ठीक है, क्वेश्चन आपके इस बार जो सीबीटी एग्जाम में आएंगे, आप जो लैंग्वेज चूज करेंगे हिंदी या इंग्लिश उसी में रहेंगे। तो शंट फील्ड प्रतिरोध बहुत बड़ा होने पर क्या होगा, इसीलिए हमने वीडियो क्या किया, हिंदी इंग्लिश दोनों में रखा है। ध्यान दीजिए, शंट फील्ड प्रतिरोध अगर बहुत बड़ा हो जाए तो क्या होगा, what will happen. Fails to build up voltage, voltage बनाने में विफल रहेगा, बिल्डअप वोल्टेज यानी वोल्टेज बनाएगा, generator does not run, generator नहीं चलेगा, या वोल्टेज इंक्रीजेस, वोल्टेज बढ़ता है। तो उस केस में क्या होता है, बहुत अधिक होने पे fails to build up voltage, voltage बनाने में क्या हो जाएगा, विफल रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, which machine converts electrical power to mechanical power. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, कौन सी मशीन इलेक्ट्रिक पावर को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करती है? Alternator, DC motor, DC generator या ट्रांसफार्मर। तो यहाँ पे आपका right answer option B, DC motor. Question number seven है, what is the part marked as X. इसमें आपको बताना है जो एक्स पार्ट है ये क्या है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक्स पार्ट का नाम क्या है। तो एक्स पार्ट आपका क्या है, diverter, field coil, starting resistor या आर्मेचर। तो इसे हम बोलते हैं क्या, डाइवर्टर बोलते हैं। ऑप्शन ए डाइवर्टर आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर एट है, which type of motor considered as constant speed motor. किस मोटर को कांस्टेंट स्पीड मोटर माना जाता है? डीसी शंट मोटर को, डीसी सीरीज मोटर को, एसी सीरीज मोटर को या यूनिवर्सल मोटर को। तो राइट आंसर आपका option A, DC shunt motor को। इसे हम क्या बोलते हैं, कांस्टेंट स्पीड मोटर मानते हैं या कंसीडर करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, how many number of watt meter to be used for balanced three phase power measurement. संतुलित थ्री फेज पावर मेजरमेंट के लिए प्रयुक्त वाट मीटर की न्यूनतम संख्या क्या है? एक, दो, तीन या चार। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर ऑप्शन ए एक। क्वेश्चन नंबर टेन है, which material use to construct armature core of alternator. Alternator के आर्मेचर कोर के निर्माण के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? स्प्रिंग स्टील का, माइल्ड स्टील का, सिलिकॉन स्टील का या फोर्ज स्टील का। यहाँ पे आपका right answer option C, silicon steel का। जो अल्टरनेटर का आर्मेचर कोर है उसको हम किसके बनाते हैं, सिलिकॉन स्टील का। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, which is used in western type electrodynamometer synchroscope. ठीक है, वेस्टर्न प्रकार का जो इलेक्ट्रोडायनेमोमीटर सिंक्रोस्कोप होता है उसमें किसका उपयोग किया जाता है? आयरन वेन का यानी लोहे के फलक का, फिक्स्ड कॉइल यानी निश्चित कुंडली का, ट्रांसफार्मर का या परमानेंट मैग्नेट का। तो यहाँ पे आपका right answer option C, transformer का। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, which speed the centrifugal switch acts in a single phase induction motor. किस गति पर centrifugal switch single phase induction motor में कार्य करता है? About seventy percent of speed, about twenty five percent speed, about fifty percent of speed या एट फुल स्पीड। तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है about seventy percent of speed, लगभग सत्तर परसेंट गति पे वो काम करता है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, what is the material use to make the shading coil of shaded pole motor. एक शेडेड पोल मोटर की शेडिंग कॉइल बनाने के लिए किस सामग्री का उपयोग किया जाता है? तो शेडेड पोल मोटर की जो शेडिंग कॉइल होती है किसकी बनी होती है? वो वो बनी होती है आपकी कॉपर की, option D copper.
क्वेश्चन नंबर 14 है, which winding circuit will have more resistance in split phase resistance type induction motor. ध्यान दीजिए, split phase resistance type induction motor में किस वाइंडिंग सर्किट में सबसे ज़्यादा यानी अधिक प्रतिरोध होगा? मेन वाइंडिंग में, कंपनसेटिंग वाइंडिंग में, ऑक्सिलरी वाइंडिंग में या डैम्पर वाइंडिंग में। तो यहाँ पे आपका right answer option C auxiliary winding में। क्वेश्चन नंबर 15 है, what is the name of the AC motor starter. ये स्टार्टर आपको देख के बताना है ये कैसा स्टार्टर है। ठीक है, आपने फिगर देख लिया होगा। एसी मोटर स्टार्टर का आपको नाम बताना है। DOL starter, auto transformer starter, semi automatic star delta starter या fully automatic star delta starter. तो ये क्या है आपका? Option B auto transformer starter. Question number 16 है, how many times of starting current in three phase induction motor is reduced while starting by star delta starter. Star delta starter द्वारा शुरू करते समय थ्री फेज इंडक्शन मोटर में स्टार्टिंग करंट कितनी गुना कम हो जाती है? 3 गुना यानी 3 times, 1/3 times, under root three times या हाफ टाइम्स। तो यहाँ पे आपका right answer option C root three times. Question number 17, बहुत ही important question, name the part marked as X. X जो मार्क किया गया इसका नाम बताना है आपको। टर्मिनल बॉक्स है, आप देख देख लीजिए यहाँ ध्यान से। योक है या फ्रेम है, स्टेटर वाइंडिंग है या लैमिनेटेड स्टील कोर है। Option C three phase winding यानी स्टेटर वाइंडिंग है। क्वेश्चन नंबर 18 है, which part of squirrel cage rotor is short circuited. Squirrel cage rotor पर कंडक्टर बार शॉर्ट सर्किट किससे किए जाते हैं? ठीक है, एंड रिंग द्वारा, शाफ्ट द्वारा, एंड कवर हिस्टेरिसिस या बियरिंग्स द्वारा। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए एंड रिंग। ये जो एंड रिंग होता है स्क्वायरल केज मोटर का, इसे हम शॉर्ट सर्किट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है, what is the name of part in a panel board where cables are completely enclosed. एक पैनल बोर्ड में या पैनल बोर्ड के भाग का नाम क्या है जहां केबल पूरी तरह से क्या हो, इनक्लोज्ड हो, संलग्न हो। ठीक है, meter cabinet, cable alley, bus chamber या क्यूबिकल। तो यहाँ पे आपका right answer option B cable alley. Question number 20 है, which PVC material used in panel board for providing pathway for wiring inside. ठीक है, कौन से पीवीसी मटेरियल का उपयोग पैनल बोर्ड में वायरिंग के लिए मार्ग प्रदान करने के लिए किया जाता है? रेसवे का, ग्रोमेट्स यानी आइसोलेटर स्विच का, डिन रेल का या वायर फेरूल्स का। तो राइट आंसर आपका ऑप्शन ए रेसवेज का।
Question number 21 है, which is the name of part marked as X of hydro electric plant. ये क्या है आपका, एक हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्लांट है, इस पार्ट का आपको नाम बताना है। ठीक है, तो क्या है ये, ये होता है आपका वाल्व हाउस। ठीक है, क्या होता है ये, वाल्व हाउस, जहाँ पर सारे वाल्व्स एंड ये लगे होते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है, which is the name of power station. ये पावर स्टेशन आपने देख लिया, इसका आपको नाम बताना है। पावर स्टेशन का नाम कौन सा है? Hydro power station, thermal power station, nuclear power station या diesel power station. Right answer आपका option A, hydro power station. Question number 23 है, which is the size of binding wires used to bind insulator in O H lines. ठीक है, ओ एच लाइनों में इंसुलेटर को बांधने के लिए उपयोग किए जाने वाले वाइंडिंग तारों का आकार क्या है? Not less than एक square metre, not less than 1.5 square metre M M, not less than two two square M M या not less than 2.5 square M M. Right answer आपका option C, not less than two two square M M. ठीक है, दो स्क्वायर एम एम से कम नहीं होना चाहिए उनका साइज। क्वेश्चन नंबर 24 है, which instrument use for parallel operation of alternators. Alternator के समानांतर यानी समांतर संचालन के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? सिंक्रोस्कोप का, ऑसिलोस्कोप का, फेज सीक्वेंस मीटर का या सेंटर जीरो एमीटर का। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए, सिंक्रोस्कोप का। क्वेश्चन नंबर 25 है, which is the minimum size of PVC conduit used in government installations prescribed by CPWD. ठीक है, सीपीडब्ल्यूडी द्वारा निर्धारित सरकारी प्रतिष्ठानों में उपयोग किए जाने वाले पीवीसी पाइप का न्यूनतम आकार क्या है? बीस एम एम, सोलह एम एम, उन्नीस एम एम या बत्तीस एम एम। राइट आंसर आपका option C, nineteen M M. Question number thirty twenty six है, which accessory is represented by the B I S symbol. ये बी I S symbol किस चीज़ का है? तो ये होता है आपका सॉकेट आउटलेट सिक्सटीन एम्पियर का। Option D, socket outlet sixteen ampere. Question number twenty seven है, which is to be considered before the selection of conductor, protective devices and switch gear in commercial wiring. एक कमर्शियल वायरिंग में कंडक्टर, सुरक्षात्मक उपकरण और स्विच गियर के चयन से पहले किस पर विचार किया जाना है? डाइवर्सिटी फैक्टर पे, टाइप ऑफ वायरिंग यानी वायरिंग के प्रकार पे, प्लेस ऑफ वायरिंग, वायरिंग के स्थान पे, या क्लाइमेट कंडीशन इन वातावरण की परिस्थितियों पर। राइट आंसर आपका ऑप्शन ए, डाइवर्सिटी फैक्टर पे हम ध्यान देंगे अगर हम इन तीनों चीज़ों को कर रहे हैं कंसीडर तो।
क्वेश्चन नंबर 28 है, which principle the transformer works. Transformer किस सिद्धांत पर काम करता है? Self induction, mutual induction, fall of potential, Lenz law पे। ठीक है, तो ट्रांसफार्मर किस पे काम करता है आप सभी को पता है किस पे, म्यूचुअल इंडक्शन, पारस्परिक प्रेरण पे काम करता है वो। क्वेश्चन नंबर 29 है, which is the name of connection. इस कनेक्शन का आपको नाम बताना है कि क्या है ये, स्टार डेल्टा है, डेल्टा डेल्टा है, स्कॉट कनेक्शन है या स्टार स्टार है। तो ये कनेक्शन का नाम है आपका क्या, Scott connection, option C Scott connection. Question number 30 है, which part reduces the heat of transformer core and winding. Transformer core और वाइंडिंग की ऊष्मा किस भाग से कम की जाती है? ट्रांसफार्मर ऑयल से, ब्रीदर से, कॉइलिंग ट्यूब, कूलिंग ट्यूब से या कंजर्वेटर टैंक से। तो उसमें हम क्या डालते हैं, ट्रांसफार्मर ऑयल, जो कि उसमें हीट जो होती है उसको वो डिसिपेट करता है, रिड्यूस कर लेता है। Question number 31, which type of transformer used in automobile. Automobile में किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का उपयोग किया जाता है? Instrument transformer, ignition transformer, Scott connector transformer या आइसोलेशन ट्रांसफार्मर। तो यहाँ पे आपका right answer option B, ignition transformer. Question number 32 है, which conductor is used in overhead lines. किस कंडक्टर का उपयोग ओवरहेड लाइनों में किया जाता है? कॉपर कंडक्टर का, एल्यूमिनियम कंडक्टर का, ए सी एस आर कंडक्टर का या स्टील कंडक्टर का। तो यहाँ पे आपका right answer option C, A C S R conductor का। क्वेश्चन नंबर 33 है, which is a line protecting device. इसमें से लाइन प्रोटेक्टिंग डिवाइस कौन सी है? Bus bar, isolating switch, insulator या सर्किट ब्रेकर। यहाँ पे आपका राइट आंसर है ऑप्शन डी, सर्किट ब्रेकर। ये क्या होती है? एक लाइन प्रोटेक्टिंग डिवाइस है, लाइन को सुरक्षित सुरक्षा देने वाली डिवाइस है। क्वेश्चन नंबर 34 है, what is the name of device used for protection against lightning in overhead line. Headline के ऊपर बिजली गिरने से सुरक्षा के लिए उपयोग किए जाने वाले उपकरण का नाम क्या है? Air circuit breaker, oil circuit breaker, lightning arrester या आइसोलेटर। ठीक है, तो यहाँ पे आपका right answer option C, lightning arrester. बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर 35 है, how circuit breaker are rated. ठीक है, सर्किट ब्रेकर को कैसे रेट करते हैं? तो जो सर्किट ब्रेकर्स होते हैं उनको हम एम वी ए में रेट करते हैं, ऑप्शन डी एम वी ए यहाँ पे आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 36 है, which is the common fault likely to occur in underground cable. ज़मीन के नीचे केबल में होने वाला कॉमन दोष कौन सा है? अंडरग्राउंड केबल में कॉमन डिफेक्ट कौन सा है, फॉल्ट कौन सा है? Open circuit fault, ground fault, short circuit या लीकेज फॉल्ट। राइट आंसर आपका option B, ground fault.
Question number thirty seven, what is the name of the cable laying method. इस केबल लेइंग मेथड का आपको नाम बताना है कि ये क्या है। Laying into ducts, laying direct in ground, laying along building या laying on racks in air. Right answer आपका option A, laying into ducts. Question number thirty eight है, which are the types of pressure cables. Pressure cable किस प्रकार के होते हैं? Oil filled and gas pressure cable, ठीक है, belted cables and screened cables, H type and S L type cable या H type and welded cable. तो यहाँ पे आपका राइट आंसर है प्रेशर केबल जो होते हैं कैसे होते हैं? Oil filled and gas pressure cables. Question number thirty nine है, which colour is to be powder coated painted on a control panel as per I E rule. I E के नियम के अनुसार कंट्रोल पैनल पर पाउडर कोटेड किस रंग का होता है? Light blue, Siemens grey, yellow या डार्क ब्लू। तो यहाँ पे आपका right answer option B, Siemens grey. Question number forty है, what is the name of accessory used in control panel. Control panel में प्रयुक्त इस एसेसरीज का आपको नाम बताना है क्या है। देखकर ही आप समझ गए होंगे क्या है ये। ये है आपका ऑप्शन सी, रेक्टिफायर। ठीक है, तो यहाँ पे ये चालीस क्वेश्चन थे आपके। आई होप ये आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे। कुछ भी अगर इसमें आपका डाउट होता है या कोई भी आपका सुझाव है कैसे और सुधारा जा सकता है वीडियो को, तो आप कमेंट करके बताइए। अगला वीडियो एक और होगा जिसमें आपके पचास क्वेश्चन होंगे वायरमैन सेकेंड ईयर के ही। ये अगर दोनों वीडियो आप देख लेंगे तो आप बहुत ही आसानी से अपना सीबीटी एग्जाम अच्छे नंबर से पास हो पाएंगे। ठीक है, तो वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, साथ ही अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you very much.